Hello friends, basic concept की सीरीज़ हमारी स्टार्ट है और बेसिक कॉन्सेप्ट की सीरीज़ में आज हम लेकर आए हैं आपको स्क्वायर निकालने की ट्रिक। स्क्वायर निकालने की ट्रिक हम आपको एक से लेके तो हज़ार तक की एक से लेके हज़ार तक के स्क्वायर कैसे निकालना है वो पूरे स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। आज के पहले वीडियो में आपको बताएंगे कि स्क्वायर निकालना कैसे है और स्क्वायर निकालने के लिए हमें बेसिक चीज़ें क्या याद होना चाहिए। कोई भी चीज़ को यदि हमें अच्छे से सीखना है तो हमें कुछ ना कुछ हमारा बेस मजबूत होना चाहिए। तो स्क्वायर निकालने के लिए हमें कम से कम पहले स्टार्टिंग में दस तक के स्क्वायर याद होना चाहिए। यदि हमारे दस तक के स्क्वायर याद हैं तो हम उसमें थोड़े बहुत स्क्वायर निकाल सकते हैं, लेकिन यदि हम थोड़ी सी और मेहनत करते हैं और उस स्क्वायर को हम पच्चीस तक लेके जाते हैं और पच्चीस तक के स्क्वायर याद कर लेते हैं तो आप एक हज़ार से भी ऊपर तक के स्क्वायर ओरल निकाल सकते हो और बहुत आसान कैलकुलेशन के साथ उसको निकाल सकते हो। चलिए देखते हैं हम पहले स्क्वायर निकालने की छोटी मेथड और उसके बाद फिर हम पूरी उसकी बड़ी बड़े बड़े नंबरों की दो डिजिट तीन डिजिट के नंबरों की भी कैसे स्क्वायर निकालना है, पाँच सौ से ऊपर के नंबर की भी कैसे स्क्वायर निकालना है, सारे स्क्वायर निकालने की हम सिर्फ एक सिंगल मेथड सीखेंगे और उसी से हम पूरे स्क्वायर निकालेंगे। चलिए देखते हैं स्क्वायर निकालने के लिए सबसे पहले हमें याद रखने की जरूरत किन किन चीज़ों को है। तो पहले हम देखते हैं एक से लेके दस तक के square, three four five six seven eight nine ten. एक से लेके दस तक के स्क्वायर हमें सबसे पहले याद होना चाहिए। तो वन का स्क्वायर कितना होता है वन, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, नाइन का स्क्वायर एट्टी वन और टेन का स्क्वायर हंड्रेड। अब आपको अगर ये बेसिक से स्क्वायर लर्न है, वैसे भी आप, आप सभी लोगों को लर्न ही है अच्छे से, इसके बाद अगर ये आपको अच्छे से आते हैं तो इसके बाद हम देखते हैं कि इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक के स्क्वायर आप ओरल कैसे है। यदि आपको याद नहीं है तो आप कैसे निकाल सकते हो। वैसे तो आपको ये चीज़ याद करना है, लेकिन अगर फिर भी आपको याद नहीं है तो आपके पास एक टेक्निक होना चाहिए कि जिससे आप आसानी से उसको निकाल सको। तो हम आपको टेक्निक बता रहे हैं, लेकिन ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसको याद भी कर लो। देखते हैं इलेवन से eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen और ट्वेंटी। इलेवन से लेके ट्वेंटी तक के स्क्वायर। अब ये इलेवन से ट्वेंटी तक के स्क्वायर हम निकालेंगे कैसे? जैसे यहाँ पे कितने का है एक, लास्ट डिजिट क्या है हमारे पास एक, एक का स्क्वायर क्या होता है, एक का स्क्वायर है तो एक, तो आपने लिख दिए एक, ठीक है। ग्यारह में एक को ऐड कर दो, कितना हो गया बारह, ये बन गया अपना इलेवन का स्क्वायर। सेम ऐसे हम आगे भी स्क्वायर निकालते चलेंगे। अगला देखते हैं बारह, ट्वेल्व, बारह का स्क्वायर क्या होगा? दो का स्क्वायर कितना होता है? फोर, ये आपने लिख दिया फोर। बारह में दो और ऐड कर दो, बारह और दो चौदह, ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन। इसके बाद देखते हैं थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर कितना होता है? नाइन। थर्टीन में थ्री ऐड कर दीजिए, कितना हो गया? सिक्सटीन। फोर्टीन, फोर्टीन का स्क्वायर, फोर्टीन का आपको स्क्वायर निकालना है, आप चार का स्क्वायर निकालिए, चार का स्क्वायर कितना आता है? सिक्सटीन, सिक्सटीन का आपने सिक्स लिखे। अभी तक आप देख रहे होंगे हम सिर्फ एक ही नंबर लेकर ले रहे थे, यहाँ पे आपको फोर का स्क्वायर कितना मिला? सिक्सटीन, और कैरी हमको वन मिला, ठीक है। तो फोर्टीन प्लस फोर कितना हो गया? एटीन प्लस वन नाइनटीन, ये वन नाइन्टी सिक्स। इसके बाद आते हैं फिफ्टीन, फिफ्टीन का कितना होगा? पाँच का स्क्वायर निकालेंगे ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का आपने लिखे फाइव, कैरी बचा टू। पंद्रह में पाँच ऐड किए, कितना बचा, कितना हुआ? Twenty, fifteen plus five twenty plus two, two twenty five. Sixteen का, तो हमको सिक्सटीन का स्क्वायर अगर नहीं याद है तो हम कैसे निकालेंगे? छः का स्क्वायर देखे थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सिक्स, कैरी थ्री। छः में छः जोड़ दोगे कितना हो जाएगा? ट्वेंटी टू, सोलह में छः जोड़ दोगे twenty two, twenty two plus three कितना हो गया? Twenty two plus three twenty five. Seventeen, seventeen का स्क्वायर निकलना है, हम सात का स्क्वायर देखेंगे, सात का स्क्वायर कितना आता है? फोर्टी नाइन, तो फोर्टी नाइन का कितना लिखेंगे हम? नाइन, कैरी कितना बचा? फोर। सत्रह और सात चौबीस, ठीक है, सत्रह और सात चौबीस और चार अट्ठाईस, टू एट्टी नाइन। एटीन का स्क्वायर निकालना है, एटीन का स्क्वायर निकालने के लिए आठ का स्क्वायर कितना होता है? सिक्सटी फोर, चौंसठ, सिक्सटी फोर की फोर लिखेंगे, कैरी कितना बचा? छः। अठारह में आठ जोड़े कितना हुआ? छब्बीस, छब्बीस और छः बत्तीस, ये थ्री ट्वेंटी फोर। एटीन का स्क्वायर हुआ, नाइनटीन का स्क्वायर देखते हैं, नाइनटीन का स्क्वायर क्या होगा? पहले हम नौ का स्क्वायर लेंगे, नौ का स्क्वायर क्या है? एट्टी वन, एट्टी वन का वन कैरी एट। नाइनटीन में हम क्या जोड़ेंगे? नाइनटीन में नाइन जोड़ेंगे, तो नाइनटीन में नाइन जोड़े तो कितना हुआ? ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और इसमें हम एट को ऐड कर देंगे तो कितना होगा? थर्टी सिक्स, तो ये हो गया थ्री सिक्सटी वन। ट्वेंटी का स्क्वायर निकालना है तो हम सिर्फ टू का स्क्वायर निकालेंगे, टू का स्क्वायर कितना होता है? फोर और दो जीरो, ठीक है। तो ये था हमारा इलेवन से लेके ट्वेंटी तक के स्क्वायर कैसे निकालना है, इसकी ट्रिक आसान सी ट्रिक थी, सिर्फ आपको सिंपल सा दस तक की अगर आपको स्क्वायर लर्न है तो आप स्क्वायर का यूनिट प्लेस लिखिए और जो नंबर है उसी में ऐड करते जाइए।
आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लेकर आएंगे कि आपको इसके बाद आगे आप धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप 25 से 75, 75 से 125, 125 से 175, 175 से 225, 225 से 275, इसी तरीके से आप वीडियो इसके square कैसे निकाल सकते हैं आपको हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में square की अगली ट्रिक के साथ।